swatikhandelwal हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर हमारे साथ है इस वक्त एक एक्सक्लूसिव खबर के साथ। आइए चलते हैं स्वाति के पास, जानते हैं क्या है खबर। स्वाति बताइए क्या है बड़ी खबर आपको?
बिल्कुल, M N S space I think यही एक चीज़ है जो बज कर रही है और कुछ जो डील्स बहुत समय से जिन पे बातचीत हो रही थी वो कहीं ना कहीं यहाँ कंक्लूड होते हुए नजर आ रही है। जो मुझे सूत्र बता रहे हैं वो सीमेंट स्पेस में जो हमने जबरदस्त कंसोलिडेशन देखा उसी को आगे बढ़ाते हुए Dalmia Cement JP Group के सभी एसेट्स एक्चुअली अनाउंसमेंट बहुत जल्दी आ जाएगी, हो सकता है आज या कल में ही अनाउंसमेंट आ जाए, बट इन दोनों कंपनीज के सारे सीमेंट एसेट्स डालमिया ग्रुप खरीदने जा रही है 5,500 करोड़ की वैल्यूएशन पे। 10.5 मिलियन टन्स का जो पूरा इनके एसेट्स हैं ये इनको मिल जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी डील बहुत समय से जिस पर बातचीत और कोशिश हो रही थी वो यहाँ पूरी होते हुए नजर आ रही है। ये DalmiaCement के लिए बहुत इंटरेस्टिंग है, वो इसलिए क्योंकि उनके पास ऑलरेडी 36 मिलियन टन्स की कैपेसिटी करेंटली है, जिसको वो बढ़ा के organically 48 million tons by the end of next year कर रहे थे, और अब अगर ये 10 मिलियन टन और इसमें जुड़ जाता है तो आप देखिए एक फॉर्मेडेबल फोर्स बन जाएगी in the cement space. In fact I think straight away इनको थर्ड लार्जेस्ट कंपनी बना देगी सीमेंट की, you know जो जायंट्स हैं अभी कंट्री में। तो DalmiaCement का सीमेंट स्पेस पर जबरदस्त फोकस है और आप समझ सकते हैं कि इन्होंने दो बड़े प्लेयर्स को यहाँ पिक किया है। और मुझे जो सूत्र बता रहे हैं, क्योंकि कई नाम आ रहे थे बट मैं ये कंफर्म सोर्सेज से बता सकती हूँ कि डालमिया ही इनको इसको बैक करने जा रही है और इसकी कोई अनाउंसमेंट आप आज या कल तक देख सकते हैं।
तो आज, आज आप कह रहे हैं कि आज DalmiaCement के ऑलरेडी बोर्ड बैठक है और इस बोर्ड बैठक में एजेंडा भी ये है और ये नोटिस है।
जी, जी बताया नहीं है उन्होंने, बट हमें पता चल गया।
हाँ, बट है, हमें पता चला एक्सचेंजेस में नोटिस आ चुका है वो ट्रेडिंग विंडो बंद करने का, तो उससे आइडिया लग रहा है कि 48 घंटे सेंसिटिव है।
जी बिल्कुल। जी जी 10 से 12 उन्होंने किया है और आज बोर्ड बैठक।
हाँ, अच्छा अच्छा, ओके ओके। और जिनका अधिग्रहण होने वाला है जेपी एसोसिएट और जेपी पावर की सीमेंट कंपनियों का, सीमेंट एसेट्स, सीमेंट और ग्राइंडिंग एसेट्स का, वो ऑलरेडी 10-10% ऊपर है।
जी, सीमेंट एंड ग्राइंडिंग इनकी जो पूरे, हाँ जी
अच्छा एक चीज बताइए, क्या वैल्यूएशंस पर हो रहा है? और ये हाँ,
इंटरेस्टिंग है। सो जो लोग अंदाजा लगा रहे हैं 10.5 मिलियन टन्स की जो वैल्यूएशन का अगर देखें तो 6000 करोड़ रुपए में उनको मिल रही है, which is a decent number, मतलब बढ़िया प्राइस पे उनको ये एसेट्स मिल रही हैं।
हम्म,
इसमें क्योंकि इतने समय से जब जानते हैं ये दोनों कंपनीज को बेचना ही है, बैंक्स भी इसको कंक्लूड करने की कोशिश कर रहे थे, तो एक अच्छी डील DalmiaCement के लिए यहाँ आते हुए।
साढ़े दस मैट्रिक टन, यानी कि दीप करीबन करीबन 700 करोड़ का आप एक मैट्रिक टन के हिसाब से वैल्यूएशन, तो यानी कि 7,000 करोड़ की एसेट्स, सात सवा सात हजार करोड़ की एसेट्स है ये, जो साढ़े पाँच हजार करोड़ में डालमिया को मिल रही है।
हाँ, एक मैट्रिक टन के साथ डिस्काउंट में मिल रहा है। हम्म,
और इनको लेने के बाद डालमिया थर्ड लार्जेस्ट हो जाएगा।
जी।
तो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है। जाहिर सी बात है कि जेपी एसोसिएट और जेपी पावर में जो सीमेंट एसेट्स हैं उनमें से इनको कुछ कुछ पैसे तो उनको तो जाएंगे ही, ठीक है, भले लोन रिपेमेंट में कर्ज चुकाने में जाए, लेकिन पैसे मिलेंगे।
हम्म, जी, हम्म।
और डालमिया के लिए ये फायदे की बात है कि वो तीसरी बड़ी सीमेंट कंपनी बन जाएगी। ये इंटरेस्टिंग है। DalmiaCement स्टॉक मजबूत भी है, 1.5% ऊपर है आज के सेशन में। एक बार जरा कुणाल जी चार्ट देखें, राय दें अपनी।
देखिए, जिस तरह का चार्ट स्ट्रक्चर है अनिल जी, मुझे लगता है कि और ऊपर के लेवल से स्टॉक में देखने को मिलेंगे। लगभग तमाम सीमेंट स्टॉक्स में हमने एक पैटर्न बनते हुए देखा है। अल्ट्राटेक सीमेंट में सबसे पहले inverse head and shoulder pattern बना, उसके बाद श्री सीमेंट में और अब डालमिया भारत में बनता हुआ दिख रहा है। तो मुझे लगता है इन तमाम चार्ट्स पर आपको और ऊपर के लेवल्स देखने को मिलेंगे। तो इन स्तरों पर भी जिनके पास पोजीशन है बने रहने की राय है, मुझे लगता है कि इनमें और अपसाइड डालमिया भारत में देखने को मिलेगी।
के तो डालमिया भारत में यहाँ से भी और अपसाइड बनने की संभावना है। चार्ट पर है मजबूत, लेकिन एक बार जरा बंसल जी भी इस पर कुछ विशेष टिप्पणी करना चाहते हैं। जी बंसल जी बताएं।
अनिल जी, मैं टिप्पणी अनिल जी ये है मेरा वर्ड ऑफ कॉशन। अनिल जी, मेरा गणित ये कहता है कि देखिए जेपी की तो मार्केट कैप 2800 करोड़ की चल रही है, कंपनी को अनिल जी कुछ नहीं मिलेगा डील के बाद भी, पैसा सारा बैंकों को जाएगा। तो इस चक्कर में अनिल जी फंसे ना, सस्ते स्टॉक में लोग न्यूज आती है तो फंसता है। एक बार चैनल चेक कीजिए अनिल जी, अपनी रिसर्च को भी बोलिए, जेपी के वाइस प्रेसिडेंट वगैरह को लाए ना कि पैसा कितना पैसा उनको जाएगा, कितना पैसा बैंकों को जाएगा। मेरा गणित ये कहता है कि सारा पैसा बैंक ले जाएंगे, इनको कुछ नहीं मिलेगा अनिल जी हाथ में। तो जो रिटेल निवेशक है वो शेयर खरीदने की भागदौड़ में ना लगे अनिल जी।
हाँ, ये बात तो सही है, उनको तो वो तो हम भी यही बात करें कि पैसा का पैसा सारा का सारा डेट रिपेमेंट में ही जाएगा।
हम्म बात तो सही है। हम्म जाएगा बिल्कुल।
लेकिन हाँ, डालमिया सीमेंट के लिए अच्छी चीज़ है कि उनके लिए ये एक बढ़िया डील हो पाएगी, क्योंकि उनके लिए अच्छी एसेट्स उन्हें रेडीमेड मिल रही है। लेट्स सी, आज इंतजार रहेगा। आज ये अगर डील होती है, आज बोर्ड बैठक है, तो उसके बाद कल देखेंगे किस तरह के अपग्रेड्स इस स्टॉक को लेकर एफ आई की तरफ से आते हैं।